दोस्तो आज की वीडियो में हम जानेंगे कि हम अभी जुलाई खतम होते होते अगस्त के फर्स्ट में ऐसे कौन से प्लांट की कटिंग लगा सकते हैं मैं आपको ऐसे 20, 25, 30 प्लांट बताऊंगी कि आप उनको अभी लगा सकते हैं ऐसे कौन-कौन से प्लांट है तो उनके बा अपने नेक्सेеп, के लिए अपनी प्लान के रखलेगे, नटोस्तों, इसकी डेख़ग्षी स्चीों लगा सकते हैं यूज लगा सकते हैं मैं इसकी कटिंग लगा ली गूँ है तो मैं आपको वह भी दिखाती हूँ, और second number पे मैं आपको दिखाती हूँ, second number पे आप money plan की cutting लगा सकते हो, money plan की cutting आपनी यहां से लेनी है, इधर से लेनी है, आपनी यहां से, यहां से cut कर देनी और इलीब निकाल देना है, और इसको पानी के अंदर भी या मिट्टी के हो जाती है, मैंने grow करी है, मैं आपको दिखाती हूँ, यहां देख सकते हूँ, आप यहां मैंने cutting लगाई हुई थी, इसी मैं से तोड़ी थी, मैंने इसकी cutting देखो, मेरी सरभाई भी होगे, इसको 3-4 दिन होगे हुए, यह बहुत अच्छे से चल पड़ती है, और इसके प इसके बाद दोस्तों, आप वेल्बेट का प्लांट है, आप इसकी cutting को भी ले सकते हैं, इसकी हलकी इतनी सी cutting लेनी है, आपने इतनी सी और इसकी दो लिट्स को निकाल के, और फिर आपने इसको डिप कर देना है, मिट्टी के अंदर तो इसके cutting भी बहुत लग जाती है, और इसके बाद दोस्तों, आप इस ताइम जो spider plant के बेबी पप्स होते हैं, उनको भी आप सेपरेट कर सकते हैं, उसकी इसकी cutting लग जाती है, आप देख सकते हैं, इसमें जो roots बनी हुई होती है, इसको आपने क्या करना है, या पानी में आप इसको ये दोनों में चल परती है, और ये आपके मिट्टी में भी चल परते हैं, और इसको आप अभी लगाओगे, तो आपका प्लान बहुत जल्दी हो जाएगा, क्योंकि इस ताइम बर्सात है, बर्सात में ये प्लान बहुत तेजी से भागता है, बहुत तेजी से इसकी growth होती है, आप इस ताइम इसको ज काणा देना, और डिपकार देना इसको, ये दोस्तो पानी और मीटी दोनों में चल पड़ते हैं, इसके पार दोस्तो मैं नहीं होती है, बहुत अच्छे कटिंग नहीं लगाई हुए कभी मैंने experience भी नहीं किया है इसको लिए इसके बारे मैं तो आपको नहीं बताऊंगी अगर आप लोगों को पता है कि इसकी कटिंग लग जाती है तो आप लोग मुझे प्लीज कमेंट में जुरूर बताएं तो मैं भी next year के इसकी कटिंग जुर और इसको आपने क्या कर देना है लगा देना है और next year के लिए आपके पास कनेर के पौदे धीरो हो जाएंगे और बहुत सारे फूल देते हैं मल्की कलर में आते हैं बहुत सारे कलर होते हैं और इसके बाद दोस्तों आप लोग यह जो हमारी टर्टल वाइन की कटिंग है इ देखने में देखो कितना अच्छा लग रहा है बहुती खूपसूरत लग रहा है देखने में तो आप इसको भी जरूर लगा इस ताइम की कटिंग आूर बहुत आप अच्छे से लग जाती है इसको यह भी दोस्तों विंटर के लिए अगर आप त्यार करना चाहते तो आप इसकी कटिंग अभी जरूर लगाएं बहुत तीजली लग जाएगी इस तर दोस्तों आप स्पाइडर प्लांट की सौरी स्पाइडर लांट नहीं यह हमारा जो रबड प्लांट है रबड प्ला और इस फाइम आप बिगोनिया की कटिंग लगा सकते हैं नो आप इसकी कटिंग भी बहुत अच्छिसे लग जाती दूस्तों तो आप इसक और शजयाएं यह स्वतल यह स्वार लगा उतल से यहँझा है इसके बाद दोस्तों आप टेव अपने कटिंग भी आ को बेस्पमे सदा बाहर की C chatting भी लगाओगे तो भी बहुत अच्छे से चलन पर और सिंगोंऐं की Cdenyam लगाओगे तो सिंगोंऐ की C To traction भी बहुत हró live जाते हैं अप देख सकते हैं इसकी जो रूट से हो कितने अच्छे से अच्छे से फैली हुई है और अपने आप यह प्लांट बहुत अच्छे से ग्रूथ करता है, देखो इसकी रूट्स कितनी जादा, और वैसे ही यह ग्रूथ कर रहा है उपर को, देखो रूट्स ने ही इसको बहुत अच्छे से पकड़ के रखा हुआ है, और यह वाला सिंगोनिम, इसकी भी आप इस त परपर हाट की कटिंग भी आप इस ताइम जरूर लगा है, और इसके बाद बेबी संडरोज इसको भी आप लगाएं, बेबी संरोज तो बहुत अच्छे से फैल जाता है, इसके भी कोई केर टिप्स नहीं है, आप इसको बहुत इसली लगाओगे, तो आपका प्लांट में अपका गमला भर जाएगा और आप देखोगे, आपके गार्डन में डहरोप्लान त्यार हो गए, इस ताइम आप जरेनियम की कटिंग भी लगा जाते हैं, जरेनियम की कटिंग भी बहुत अच्छे से लग जाती आप देख सकते हैं, इस ताइम आप मैकसिकन पिटुनिया क कटिंग भी लगा सकते हैं वो भी बहुत अच्छे से चल पड़ती है दोस्तों आप इसकी कटिंग लगाओगे तो आपके गार्डन में धीरो फूल त्यार हो जाएंगे आप देख सकते हैं मेरे पास यह वाइट कलर का है यह तो आप इसको भी लगा सकते हैं देखो इस तरह स जो लीप्स है वो आने लगी है आप इसकी कटिंग लगा सकते हैं इस ताम दोस्तों आप हमारा जो यह लिप्स्टिक एगलोनीमा है यह वाला लिप्स्टिक एगलोनीमा और रेड एगलोनीमा और स्नौ वाइट एगलोनीमा आप इन तीनों की कटिंग आप इस ताम लगा सक के दोखो कटिंग लगा करन के रखिए यहां पर आप में यहां पर आपको दिखाया नहीं था क्योंकि बहुत जागा टािम हो जाता है, तो इसलिए मैंने निट्न लगा ली हुए थी तो आप इसकी कटिंग लगा ले। इस्ताइम आप यह रिधा होनी की मेन की मदुमालदी गामनी की मदुकामनी की मदुकामनी करना पाइब भीन है वार Đi도 के यह जलत अब थम्हाँ तॉA बामन्ट इसमों की एज़री आता है और् नल्ाे तैम झाता करो लिधा है Mark तो हम इतने प्लांट को नहीं अफॉर्ड कर सकते हैं तो हम अपने ही गार्डन में या कही रिलेटिव से कटिंग लेकर आए तो हम देरो प्लांट की कटिंग त्यार कर सकते हैं कि मैंने आपको दिखाया था कि बेबी सन्रोज इस टाइम बहुत अच्या प्लूब कर रहा है तो आप इसकी कटिंग बहुत अच्छी से इस तरह से अपने गर्डन को फूलों से अप सजा सकते हैं इस तरह से चोट छुट फूल होते हैं वह देखने में भी बहुत अच्छी होथ्य झाल पर्ती है और इसमें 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 एक फर्ख होता है कि Αम इसनेक प्लांट कीуса कडिर्ट दिल इसमें को ऐसे जब आता है इसमें सारे मेरे राका दूसरी से लेकर चीजें को जो हमारे गार्डर में रहती है तो इसी तरह से आप यह वाला देखो मेरे पास कितना अच्छा पहला हुआ है और मैंने कटिंग लगाई हुई थी मैं आपको बता रही थी कटिंग मैंने यहां लगाई हुई थी बट अभी इसको निकालना नहीं ठीक रहेगा, क्यूंकि यह कटिंग लगी हुई है अगर नि को लगाले इस टाइम दोस्तो आप ही कटिंग भी सकते हैं जो की बहुत अच्छी से चल पती हैं ना भूले इस टाइम दोस्तो edition जो हमारा इस बास्केट प्लाइट है अब इसको भी लगाना ना भूले, इसकी कटिंग से लग जाता है, और इसकी तो में बहुत सारी कटिंग बांटी भी है, आप देख सकते हैं, और फिर सी अब लगाने को हो गया, इसको अब लगाऊंगी, तो आने वाले टाइम के लिए बहुत अच्छा फैल जाएगा, बहुत सकते हैं, इसको भी लगा सकते हैं, इस तरह मेरा गार्डन है, अगर आपको जो मेरी वीडियो है वो अच्छी लगी है, तो आप मेरे चानल को लाइक किजिए, शेयर किजिए, सब्सक्राइब कीजिए, और बहुत महनत लगती हैं दोस्तों, गार्डन की केर करने के लिए ब आप लोग प्लीज पूरा देकर स्किपना करें, और तो ही आपको पता भी चलेगा कि अिस टाइम आप लोगों को कौन कौन असी कटिंग लगानी है, और ऐसे बहुत सारे प्लांट होते हैं, जिनको आप इस time cutting से लगा सकते हैं, जैसे आप देख सकते हैं, मैरे गार्डन को अच्छी लगी हो और मिलती हूं किसी और वीडियो के साथ तब तक के लिए बाई बाई थैंक्स फ़र वाचिंग हैपी गार्णिंग फ्रेंट आप लोग कटिंग लगाना ना भूले